पंडित जी, अब सलमान खान के साथ साथ इनके बहुत ही परम मित्र रह चुके शाहरुख खान की बात करते हैं। देखिए, शाहरुख खान की जब हम बात करते हैं तब शाहरुख खान जो है सरोगसी मदर की बात हो या उनके घर की बात हो, इन सारी चीज़ों में अक्सर विवादा में रहे हैं, विवादों में रहे हैं। और रही बात अथॉरिटीज़ की, तो अथॉरिटी अथॉरिटी ने अक्सर उन्हें कड़ाई से लेने की कोशिश की है। क्या शाहरुख के स्टार भी इन दिनों अच्छे नहीं है?
देखिए, <clears throat> दो ग्यारह उन्नीस सौ पैंसठ एक ऐसी कुंडली, सिंह लगन की कुंडली, मकर राशि, आपको जानकर हैरानगी होगी, आज आपको जानकर हैरानगी होगी कि आदित्य ठाकरे की मकर राशि, शाहरुख की मकर राशि, सलमान की मकर राशि, आज आपने तीन लोगों के बारे में पूछा, तीनों की मकर राशि है और तीनों उभरते हुए सितारों के सितारे दिखाई देते हैं।
जी, क्या बात है
दो ग्यारह उन्नीस सौ पैंसठ, अगर हम शाहरुख की कुंडली का अध्ययन करते हैं, from nowhere to here, from zero to hero, है, फ्रॉम गली का बादशाह टू फिल्मी बादशाह।
जी।
कुंडली का हिसाब किताब ही बहुत ही सुंदर। शुक्ल पक्ष की अष्टमी के दिन उनका जन्म हुआ है और सबसे बड़ी बात, गौरी से उनका विवाह। सप्तम माव में बैठा हुआ शनि एक ऐसी स्त्री के साथ विवाह करवाता है जो अपने साथ धन लाती है, अपने साथ ऐश्वर्य लाती है, अपने साथ जीवन की वो हर सुविधा लाती है जो
ये ऐसा कौन सा ग्रह, कौन सी, कौन सा ग्रह है ये बताइए, ताकि हमारे जो दर्शक अभी शादी करना चाहते हैं वो शायद उसका ख्याल रखेंगे।
ये कितना भी ख्याल रख लीजिए, मगर भाग्य और नियति जो बन होती है वो होकर रहती है।
जी जी जी, बिल्कुल सही कहा।
आप चाहते हुए भी वो काम कर देते हो जो आपने नहीं करना होता। आपको पता होता है कि यहाँ पर मुझे खड्डे में गिरना है, मगर आप चाहते हुए भी सामने खड्डा देखते हुए भी आपका पाँव उसमें चला जाता है।
नहीं, फिर भी आप ये हमारे दर्शकों को ये बताइए कि कैस अगर वो लड़की ढूंढते हैं तो कौन सी लड़की को ढूंढना चाहिए ताकि जो शाहरुख खान जैसी ऐश्वर्या और शाहरुख खान जैसी समृद्धि जो है अपने साथ लेकर आए।
हाँ, सिंह लगन की कुंडली शाहरुख खान की, और यहाँ पर बहुत ही सुंदर हिसाब किताब ये है कि सलमान की कुंडली में भी शनि जो है वो कुंभ राशि का और शाहरुख की कुंडली में भी कुंभ राशि का शनि है।
जी।
इन दोनों का जब हम अध्ययन करते हैं तो यहाँ से बैठा हुआ शनि जो है शाहरुख खान का उनके भाग्य स्थान को और उनके लगन को देखता है। शाहरुख खान की कुंडली का जब हम अध्ययन करते हैं तो डेफिनेटली दो ग्यारह उन्नीस सौ पैंसठ का जन्म, शनि सप्तम भाव में यानी पत्नी के घर में बैठा हुआ है, लगन है। हाँ, 2008 से शाहरुख की जब कुंडली में शनि की महादशा शुरू हुई तो हमने ये प्रेडिक्ट किया था एक चैनल के माध्यम से कि उनको अपनी हड्डियों का ध्यान रखना चाहिए। तो 2008 से लेकर 2013 तक आप दो बार शाहरुख की या तो ये डिसलोकेट हो गई है या कहीं ना कहीं से हड्डी की प्रॉब्लम आ गई है या कुछ कान की प्रॉब्लम आ जाती है, तो उनको अपनी सेहत का ध्यान रखना है।
जी जी
अगर बात बात भी बात की करें बात को नीलांजनम समाभासम रविपुत्र जमाग्रजम छाया मारतंड संभुत्तम तम नमामि शनेश्वरम, तो ये दोनों की कुंडली में शाहरुख और सलमान की कुंडली में शनि आप सूर्य के घर को देख रहा है, इसलिए विवाद रहेंगे, विवादों से इनका पीछा बिल्कुल नहीं छूटेगा। ये आखिरी सांस तक इनको कोई ना कोई विवाद जो है वो घेरे रहेगा।
जी पंडित जी।